तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं mar gaya ashwaraj का दूसरा और अंतिम भाग। जल्दी करो, रक्तांबर की पीठ पर सवार हो जाओ। ओ माय गॉड, बोलने वाला घोड़ा, रक्त जैसे रंग वाला यही घोड़ा रक्तांबर है। घोड़े हॉर्स रिंग से बाहर निकलते चले गए। उफ, इतना बलशाली और अजीब गरीब पोशाक पहने ये युवक कौन है? मैंने घोड़ों की भीड़ की को कम करने के लिए रास्ता खोल दिया था, मगर यह समय इससे इसका परिचय पाने का नहीं है। वह शैतान यहाँ से जरूर कुदुम चुम्बी की ही ले जाने की कोशिश करेगा। ashwaraj, रक्तांबर, रक्तांबर कह रहा है कि शैतान ashwaraj मूर्छित पड़ी भाभी श्री की ओर बढ़ रहा है। नहीं, शैतान ashwaraj को अब मैं उसकी गुनाहों की सजा जरूर दूंगा। इधर शैतान ashwaraj बड़ी तेजी के साथ बढ़ रहा था कुदुम चुम्बी की ओर। उफ, रक्तांबर यहाँ खड़े खड़े उस स्थान का दृश्य कैसे देख रहा है जो हमें दिखाई नहीं पड़ रहा। आह, शैतान ashwaraj, उफ, इसे फिर से बेहोश करना पड़ेगा। वो रहा शैतान कंगारू। लेकिन इससे पहले कि अश्व-, ashwaraj कदम चुम्बी तक पहुंच पाता, गोलियों की दीवार बनती चली गई उसके और गोलियों के बीच। जिंग जिंग जिंग, आ! ashwaraj वहां पहुंचकर रुकी जीप की जबरदस्त टक्कर से उछल पड़ा। ओफ! जीप का दरवाजा खुला और नहीं, छोड़ दो मुझे। पीछे आती पुलिस जीप पर बरसी गोलियां। बैंग, जिंग जिंग जिंग, उफ, गोलियों से टायर बस्ट हो गया। जीप संभालो। इधर उठ खड़ा हुआ ashwaraj भी। कौन लोग हैं इस जीप में? इस तरह के वाहन तो वाइल्ड लाइफ के दर्शन के लिए रखे जाते हैं। ओह, वह छोकरा super commando Dhruv ashwaraj अश्वट और रक्तांबर के साथ चला आ रहा है। अब मुझे यहाँ से निकलने में देर नहीं करनी चाहिए, क्योंकि देरी कुदुम चुम्बी को मुझसे दूर कर देगी और कुदुम चुम्बी इस बार मुझे हर कीमत पर चाहिए। जबड़े भींच कर गुर्रा उठा ashwaraj. इन्हें हमारी मदद की फौरन जरूरत है ashwaraj. अश्वट, रक्तांबर को उस विचित्र वाहन और शैतान ashwaraj पर नजरें रखने के लिए कहो। मुझे दोनों का पता चाहिए। Super commando Dhruv, help help. और तब ashwaraj परिवर्तित हो गया अपने इच्छाधारी रूप में। घबराओ नहीं, मैं जीप को सीधा कर रहा हूं। तब लेकिन शीघ्र ही फिर अपने सामान्य रूप में परिवर्तित हो गया वह। तब तक दूसरी पुलिस जीपें भी वहां पहुंची थी। और तब रक्तांबर, बता कहाँ है वो शैतान ashwaraj और कहाँ है वो वाहन जिसमें कुछ बदमाश लोग विस्फोटकों का, विस्फोटकों का प्रयोग करके मेरी कुतुम चुंबी को ले गए। एक और विलक्षण दृश्य, एक और विलक्षण मानव जो इच्छाधारी है। ashwaraj, रक्तांबर कह रहा है कि शैतान ashwaraj उसी वाहन का पीछा कर रहा है और वह वाहन उत्तर की ओर मौजूद किसी वन में प्रवेश कर रहा है, यानी राजनगर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। ठहरो ashwaraj, इतना तो मैं समझ चुका हूं कि तुम इस काल के नहीं हो। रक्तांबर उन शैतानों पर नजर रखेगा और तब तक तुम मुझे संक्षिप्त शब्दों में अपने कुदुम चुंबी के इन आश्चर्यजनक घोड़ों और शैतान ashwaraj के इत्यादि के विषय में बताओ, क्योंकि किसी भी समस्या की तह तक पहुंचे बिना उसका हल संभव नहीं। मुझे यानी super commando Dhruv को इस समस्या की तह तक पहुंचना है और वह भी जल्दी। तब ashwaraj ने उसे बताना आरंभ किया।
अश्वलोक का विलक्षण और इच्छाधारी अश्व सम्राट ashwaraj कहते हैं मुझे। पृथ्वी पर हुई एक शानदार रथ मैराथन को जीतने के बाद मेरी अर्धांगिनी बनी राजा चिंतित सिंह की पुत्री राजकुमारी कुदुम छुम्बी। फिर अश्वमेध यज्ञ के अश्वकल्पतरु को संपूर्ण अश्वलोक की परिक्रमा करवा करवा कर मैं बना चक्रवर्ती भी। तब आया शैतान ashwaraj. इसी बीच मानवता व अश्वता के कई दुश्मन पैदा हुए और मेरे हाथों मारे गए। तब आया शैतान ashwaraj, जिसका शरीर जिसका शरीर, जिसका सिर अमृत पी लेने के कारण अमर है। शैतान की योजना कारू का खजाना लूट कर भविष्य में चले जाने की थी, जिसके लिए उसके पास थी एक चमत्कारी व तिलिस्मी आंख, जिसकी मदद से उसने अनोखे द्वार का निर्माण कर लिया था, जहां से होकर वह पहुंच सकता था भविष्य में। लेकिन इससे पहले कि वो अपनी इस चेष्टा में सफल हो पा हो जाता, ठीक उसी उस समय पर वहां पहुंचा मैं। शैतान ashwaraj का उद्देश्य पूरा ना हो सका और मैंने उसे कुएं में कैद कर दिया। लेकिन ashwaraj द्वारा सम्मोहित कर दिए गए अपने पांच घोड़ों को कुदुम छुम्बी व खजाने सहित तिलिस्मी घेरे में जाने से मैं भी ना रोक सका, और यह मेरी पराजय थी। मेरी आत्मा उस रथ के साथ ही खिंच गई थी जैसे, और इधर गायब होने के साथ ही छोटा हो रहा था वह घेरा। तब आखिरी क्षणों में मैं भी किसी अनजान अंजाम की परवाह किए बिना समा गया उस घेरे में। भविष्य में आ पहुंचा कलयुग। भविष्य में मैं आ पहुंचा कलयुग, जहां घोड़े के व्यापारी अब्दुल्ला के बताए सूत्रों के जरिए मैंने खोज निकाला अपने पंचाशम मित्रों को। रक्तांबर की खोज के दौरान ही मेरी टक्कर हुई ashwaraj से, जिससे मुझे उसके भी कलयुग में आ पहुंचने की जानकारी हुई। धधकने लगा था अब ashwaraj का चेहरा। super commando Dhruv, शैतान ashwaraj को उसके किए का दंड देने का वक्त आ गया है। हम्म, रक्तांबर और अश्वट भी तुम्हारे साथ हैं ashwaraj. आगे बढ़ने को ही था अश्वट की। हिन रक्तांबर और अश्वट ही क्यों ashwaraj, नीलकंठ, सर्वशक्ति और कालाखोर भी साथ है तुम्हारे। ओह नीलकंठ, सर्वशक्ति, कालाखोर, तुम भी यहां पहुंचे। अब दुश्मन की खैर नहीं। It's amazing boss, वह अजीब गरीब शैतान कंगारू हमारी गोलियों के निशाने पर नहीं बैठ रहा। उधर जंगल की उबड़ खाबड़ जमीन पर हिचकोले लेती हुई दौड़ी जा रही थी वह जीप। रंगा बॉस जानता है कि उसे अजीब गरीब शैतान कंगारू को यह छोकरी चाहिए और हमें चाहिए कारू का वह खजाना जिसके बारे में मुझे मेरे भाई पुलिस इंस्पेक्टर गिरीश ने बताया था। गिरीश को यह बात बताई थी खुद इसके स्वामी ashwaraj ने। <laughs> ashwaraj कहाँ है मेरा ashwaraj शैतान? इंस्पेक्टर गिरीश के विषय में जानने के लिए पड़े ashwaraj और अश्वट। कुदुम छुम्बी, उसके पूरे हुलिये और कार्य के खजाने को काजू के खजाने की बात सुनने के बाद से ही मुझे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में फॉरेस्ट ऑफिसर की यह नौकरी खलने लगी थी और मैं तलाश करने लगा था इस छोकरी को। हा, हा, हा।
और जैसे ही मुझे एक मैगजीन में छपे फ़ोटो और इसके पारुल के नाम से मिस इंडिया कॉन्टेस्ट 95 में हिस्सा लेने की बात पता चली, मैं दौड़ा चला आया। यहाँ आने के बाद मैंने पाया कि पारुल ही कुदुम छुम्बी है। मुझे मिली इस कामयाबी का मैं इतनी आसानी से नहीं खोने दूँगा। बता कहाँ है कारू का खजाना जिसका पता केवल तू ही जानती है। आह, मुझे मेरे ashwaraj के पास पहुँचा दो, मैं तुम्हें कारू के खजाने का पता बता दूँगी। ओह, एक धमाके के साथ उस इमारत के बाहर पहुंचकर रुकी वह जीप। बॉस, अचानक कंगारू गायब हो गया है। गोली मारो कंगारू को। कारू की सोचो, खजाने की चाबी मेरे पास है बेवकूफों, और तुम सबकी मौत की चाबी मेरे पास है। आई आ! रंगा बॉस के हाथ में चमकी पिस्तौल, लेकिन छोड़ दे मुझे शैतान। उफ, शैतान लड़की। कुदुम छुम्बी का पीछा ना कर सका रंगा बॉस, क्योंकि इसी पल ashwaraj के हथौड़े जैसे शक्तिशाली हाथ के बाद ने तोड़ डाली थी उसकी खोपड़ी। आ! मेरा ashwaraj भी इसी युग में आ पहुँचा है। कहाँ है वह? उफ, आ! थाम ली शैतान ashwaraj ने उसकी मोम सी कलाई। कारू का खजाना तो मैं हासिल करूँगा ही, लेकिन उससे भी पहले मुझे हासिल करनी है ashwaraj की ज़िंदगी, जिसका कि पूरा इंतज़ाम कर चुका हूँ मैं। नहीं, छोड़ दे मुझे शैतान। इधर आगे बढ़ते पंचाशव ashwaraj के आदेश पर रुक गए। इन्हें ज़रूर शैतान ashwaraj नहीं मारा है। ashwaraj, जो ठीक वही पहुंचकर उतरा था अश्वट की पीठ से। ashwaraj, रक्तांबर कह रहा है कि ये तो वही ताज है जो भाभी श्री के मस्तक पर सुशोभित किया गया रहा था। ओह, पुनः आगे बढ़ा ashwaraj तो। ashwaraj, यह कड़ा भी भाभी श्री ने पहन रखा था। ashwaraj, नीलकंठ कह रहा है कि अब देर ना करो और उस शैतान का संहार करो ताकि उसके बाद हम वापस अश्वलोक जा सकें। शीघ्र ही। ashwaraj, रक्तांबर के अनुसार इसी क्षेत्र से होकर जाता है ashwaraj तक पहुँचने का रास्ता। तुम मेरी यहीं प्रतीक्षा करना, मेरे पंचाशम मित्रों, मैं अतिशीघ्र को तुम छुम्बी को साथ लेकर लौटूँगा। आँखों को अंधा कर देने वाले घनघोर अंधेरे को चीरता हुआ नीचे आ पहुँचा। नीचे जाने लगा ashwaraj. मुझे ashwaraj के किसी भी हमले की आशंका से सावधान रहना होगा। अचानक, उफ, ओह नहीं, इसी क्षण पूरी गार उजाले से चकाचौंध हो उठी और हा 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 हा, ashwaraj, आखिर तुम यहाँ आ ही पहुँचे। अब मैं तुम्हें दूँगा एक भयानक मृत्यु। ashwaraj, कुदुम। अचानक हिस्साट का स्वर सुनकर चौंक पड़ा ashwaraj. ओह, ये ये विशाल मकड़ी तो ठीक सपनों में मुझे दिखाई दी, मकड़ी के ही समान है। ashwaraj ने परिवर्तित होना चाहा अपने इच्छाधारी रूप में, लेकिन हा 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 हा, ये तिलिस्मी गार है, यहाँ पर तेरी सब शक्तियाँ बेकार है ashwaraj, यहाँ सिर्फ़ मेरी हुकूमत चलती है। हा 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 हा।
मकड़ी ने जकड़ लिया ashwaraj को। आह, नहीं। उफ तो क्या वो सपना सत्य होने वाला है? क्या मेरी मृत्यु का समय निश्चित हो चुका है? किंतु उस शैतान को मौत दिए बिना मैं कैसे मर जाऊँ? मर जाऊँगा। प्रियतम को संकट में देख चीख पड़ी कुदुम चुंबी। ashwaraj, खत्म कर दो इस शैतान मकड़ी को। ashwaraj, तुम ऐसा कर सकते हो। हा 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 हा। मूर्ख लड़की, इस तिलिस्मी गार में वह अपने शारीरिक बल का भी प्रयोग नहीं कर पाएगा और वह बकड़ी भी मेरे सम्मोहन जाल में है। इधर बाहर खड़े पंचा से बुरी तरह से व्यग्र उठे थे। मित्रों, ashwaraj संकट में है। उसे ashwaraj द्वारा सम्मोहित एक विशाल मकड़ी ने कैद जकड़ लिया है। ashwaraj का शारीरिक बल भी अब उस तिलिस्मी गार में अपना साथ छोड़ चुका है और हमारी व्यवस्था है कि हम इस समय उसकी कोई मदद नहीं कर सकते। कौन कहता है कि हम ashwaraj की मदद नहीं कर सकते? ची ची, यहाँ तक लाने का शुक्रिया। ची ची। मैंने बाज को ashwaraj ashwaraj के पीछे जासूस बनाकर छोड़ दिया था। dhruv तुम? हाँ शुभ मित्रों, मैं एक ज़रूरी काम के लिए तुमसे कुछ समय के लिए अलग हो गया था, किंतु अब मैं इस तिलिस्मी गार में उतर रहा हूँ, जहाँ शायद मेरा भी शारीरिक बल मेरा साथ छोड़ दे, किंतु इन सब के अलावा मेरे पास एक और शस्त्र भी है जिसका वार कभी नहीं चूकता, और वह शस्त्र है बुद्धि। ओह, गार की सभी दीवारों पर उस भयानक मकड़ी ने चिपचिपे जाले बुन रखे हैं। आह, कड़ाक। लेकिन मकड़ी की यह विशेषता होती है कि वह जाल बुनते वक्त यह ध्यान रखती है कि वह खुद भी अपने जाल में न फंस जाए। dhruv ने सीढ़ी के डंडे को जाल के पहले तार से छुआया और इसके लिए वो जाल की एक तार को चिपचिपे पदार्थ से वह दूसरी को ना चिपकने वाले पदार्थ से बुनती है। अब मुझे पता चल चुका है कि वे ना चिपकने वाली तारें कौन सी हैं। dhruv सावधानी से आगे बढ़ा। शैतान ashwaraj का पूरा ध्यान अश्वरा ashwaraj का पूरा ध्यान ashwaraj पर ही लगा है और यही अवसर उस तक पहुँचने के लिए सर्वाधिक उचित है। हा हा हा, तुझे तड़पा तड़पा कर मारने की इच्छा पूरी हो रही है ashwaraj. हा हा हा, मुझे छोड़ दे शैतान कमीने, छोड़ दे मुझे। इसने अपना विष मेरे शरीर में प्रवेश करा दिया। इधर अपने ठहाकों से गार को गुजार रहे ashwaraj की हँसी में सहसा ही ब्रेक लग गया। बहुत हंस लिया तो ashwaraj, अब बारी है तेरे रोने की। तुम? dhruv के एक ही भरपूर झटके के साथ ashwaraj मकड़ी के पास आ गिरा। super commando Dhruv, अब तू भी ashwaraj के साथ ही मरेगा। तुम कौन हो? घबराओ नहीं कुतुम, मेरा नाम super commando Dhruv है। अब वह शैतान मेरे हाथों से नहीं बचेगा। ashwaraj को छोड़कर ashwaraj पर झपट पड़ी मकड़ी। ओ नहीं, मेरी आँख कहाँ गई? उफ, इस मकड़ी को मैंने पहले से ही सम्मोहित कर रखा है और यह अपने सामने पड़ने वाले प्रत्येक प्रकृति को, प्रत्येक प्राणी को काट कर उसमें अपना विष घोल देती है। इस और अगर मेरा कंगारू वाला चिप्स इसके विष से नष्ट हो गया तो तिलिस्मी आँख को, तिलिस्मी आँख की गैर मौजूदगी में मैं यहाँ से, मैं यहाँ इस गार्ड से भी नहीं निकल पाऊँगा, क्योंकि इस कार की सभी शक्तियाँ मेरी आंख के, आंख की गुलाम है और यहाँ मेरा सिर उड़ भी नहीं पाएगा। इसे अपना विष, इससे अपना विष, इसने अपना विष मेरे कंगारू जिसमें घोल दिया है। अशबाज, तुम्हारी ताकत ये आंख मेरे कब्जे में। ये घोड़े की उसी नाल में फंसी रह गई थी और ashwaraj से कहानी सुनने के बाद ही मुझे इसे तलाशी करने की ज़रूरत पड़ी थी। अगर ये तुम्हें चाहिए तो फ़ौरन इस मकड़ी को नष्ट करने का उपाय बताओ। ये आंख ही उसे नष्ट करती है। ये आंख ही उसे नष्ट कर सकती है। इसे मेरी ओर फेंक दो। dhruv ने आंख नीचे फेंक दी। ashwaraj ने तुरंत तिलिस्मी आंख की मदद से खत्म कर दिया, खत्म किया लकड़, मकड़ी को। अब इसी के साथ मुझे अपना जिस्म त्याग कर यहाँ से फरार होना है, वापस अश्वलोक को। अश्वबाज ने फरार होने के लिए बनाया तिलिस्मी घेरा, किंतु मकड़ी की कैसे स्वतंत्र होते ही उछल कर रह गया अश्वबाज का सिर और वह आंख। ओह नहीं! ashwaraj ने सिर पर ज़बरदस्त वार किया। ओह, तू अभी ज़िंदा है। तेरा अंत किए बिना नहीं मरूंगा अश्वबाज। किंतु उसी तेज़ी से पलट कर आया सिर। मौत तो अब तेरी निश्चित है ashwaraj. अश्वबाज झपटा अपनी आंख पर, लेकिन इसी पल पड़ी dhruv की शक्तिशाली ठोकर से उछला तिलिस्मी घेरे में समा गया ashwaraj का जिस्म। यह शैतान सिर अमर है, जो यहाँ रुका रहा तो कभी भी सिर, कभी भी फिर मुसीबत बनकर मानवता पर मंडराएगा। इसका अश्वलोक वापस चले जाना ही ठीक होगा। ashwaraj की ओर पलटा dhruv. तो मैं फ़ौरन इलाज की ज़रूरत है ashwaraj. तुम नहीं, मेरा अंत आ गया है dhruv. मैं अपनी जन्मभूमि पर दम तोड़ूं। मेरी आखिरी इच्छा पूरी होने दो dhruv. नहीं ashwaraj, तुम्हें कुछ नहीं होगा। मैं मौत से खींच लाऊंगी तुम्हें ashwaraj. जल्दी करो कुदुम, देखो तिलिस्मी घेरा सिकुड़ना शुरू हो गया है। हाँ हाँ ashwaraj, हम वापस जाएंगे। और तभी धड़धड़ा कर गिरा गार की छत का वह हिस्सा, साथ ही गिरे पंचाशव भी। हमारी कोशिश सफल हुई और हमारे खुरों की चोट से ध्वस्त हो गया गार। dhruv मित्र, तुमने मेरी जो मदद की है उसे मैं अपने आखिरी क्षणों तक भी नहीं भूल पाऊंगा। पंचाशव मित्रों, जल्दी करो। अलविदा मित्र dhruv. इनके प्रवेश के साथ ही मैं इस तिलिस्मी आंख को तुरंत नष्ट कर दूंगा। अलविदा ashwaraj. ashwaraj कुतुम चुंबी के बाद एक एक करके पंचाशव भी समा गए उस तिलिस्मी घेरे में। <laughs> और तब dhruv ने जमीन पर पटक मारी वह तिलिस्मी आंख। कड़ाक! आंख के टुकड़ों के साथ गायब हो गया वो तिलिस्मी घेरा भी। भरे हृदय से आगे बढ़ चला dhruv भी। दुख केवल इस बात का रहा कि मैं ashwaraj के मैं ashwaraj को मौत के मुंह में जाने से ना बचा सका। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यही समाप्त करते हैं और मिलते हैं ashwaraj की अगली कॉमिक्स हम पांच में। तब तक के लिए धन्यवाद।